इन दोर में मसूर में नीचे दामों पर सीमित पूच परक निकलने और आवक में कमी के कारण भाव में आंशिक सुधार रहा मसूर सुधर कर नीचे में 625 उपर में 650 रुपे कुइंडल तक बोली गई हाला कि मसूर में जैसी ग्रह की निकलनी चाहिए वैसी नहीं है ऐसे में जादा तेजी की गुंजाईश कम है इधर नई मूंग दाल चिलका की आवक का श्री ग्रेश हो गया और 8,001 रुपे प्रती कुइंडल के दामों पर सौधे हुए दूसरी और चने से बने उत्पाद बेसन में वैवाहिक सीजन के चलते अच्छी डिमांड बनी हुई है जिससे चने के घटते दामों में कुछ रुकावट आई है फिलहाल चने का भरपूर स्टॉक मजबूद है और नई फसल भी जोड़दार बताई जा रही है जिससे चने की कीमतों में लंबी तेजी की गुंजाईश नहीं है इन दौर में चना काटा नीचे में 4,900 उपर में 4,950 उर्पे प्रती कुंटल तक बोला गया तुवर, मूंग और उडद में कामकाज सुस्त बना हुआ है जिससे इनकी कीमतों में स्थिरता रही वहीं दालों में उपभोकता ग्राहकी का सपोर्ट नहीं मिलने के कारण कुछ दालों के दाम नीचे जाने लगे है सोमवार को इंदौर में मूंग दाल 100, मूंग मुगर 100 और उडद मुगर में 100 उर्पे की गिरावट रही अन्य दालों की कीमतों में स्थिरता रही यूर्पोर्ट माकेटम्स टीव